हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका कुपी 3 नुमोरिय में और आज हम बनाने जा रहे हैं हरे मटर का पराठा जो की बहुत ही टेस्टी बन के तियार होता है तो उसके लिए हमने हरे लशुन प्याज और मिर्च और धनिया को काटके और अलग रख लेंगे और उसके लिए हमने क वाइल होने के लिए कुकर में रख दिये थे इसमें मेडियम फ्लेम पर दो या तीन स्टेटी लगा लेंगे उसके बाद हमारा देखिए मटर और आलू वाइल हो गया है और इसको हम एक थाली में निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए दिखें कितना अच्छा सही है मैश हो जा रहा है और इसके बाद हम आलू को एक एक करके इसके चिलके उतार लेंगे और जब तक हम चिलके उतार रहे हैं तब तक आप से कुछ हम बाते कर लेते हैं और हमारे जो चैनल है आप उसको सब्सक्राइब कर लिजिए और हमारे वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए गया ताकि मारा आगले वीडियो का नोटिफिकेशन है और आप तक जरूर पहुंचे हमारा आलू अब चिलके त्यार हो गया है और इसको हम अच्छे से मैश कर लेंगे मैसर की मदद से या जैसरी भी आप मैश करना चाहते हैं आप इस दोनों को एक बार अच्छे से मिला लेंगे और इसको तब तक हम ठड़ा होने के लिए इसको रख देंगे उसके बाद हम जो लिए थे सावुत मसाले उसको हम एक कडाही चड़ाएंगे और उसमें हमें एक एक करके और मसाले को हम भूल लेंगे ये रिसीपी बहुत चकले और विलन पर रखके हम ऐसे दरदरा कोट लेंगे या तो आप चाहे तो मिक्सर में भी इसको थोड़ा सा पीश सकते हैं तो देखिए एक दम दरदरा पीशेंगे ज्यादा महिन नहीं करेंगे यह भी मसाला हमरा तियार हो गया उसके बाद हम रखेंगे कैस पी कड़ाही हम डालेंगे देदोचमाजत तेल यह अर कि अधिल जब गरभर जाए तो उसमें हम डालेंगे लेशुन और मिर्च उसमें हमने हर्या लऽशुन लिया है दो राज की कलAdam भी आप ले सकते हैं अ मिलता है थैसमें हम डालेंगे प्याज और इसको हम हलका सा प्राव होने बोनें और उसके बाद देकि अब ब्रॉणे मتم जाया तो उसके बाद हम अध़ाइनेंगे था बोलेंगे थोड़ा साथ दो मिनट हो देंगे और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे धनिया और धनिया को थोड़ा साम भूल लेंगे ताकि उसका जो टेस्ट है वो मसालों में मिल जाए उसके बाद हम जो आलू और मटर का जो पेश्ट पनाया थे उसको हम डाल के इसमें अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद जो नम ये चार मिनट गैस पे इसको हम भूल लेंगे और देखिए आब इसमें एक दम अच्छी सी खुसबू आने लगी एक दम सौनी सौनी सी ये पराठे बहुत अच्छे बनते बहुत टेस्टी बनता है आप इसको जरूर ट्राइ कीजिएगा तो इसको हम फिर अलग निकाल हम पराठे बनाने शुरू करेंगे तो हमने आटे के छोटे-छोटे लोई लेंगे और उसको हम तोहे माँट अgikes और दहा लेंगे और उसमें हम ड़्लेंगे स्टफिंग और गडालों कि लाऊंगे तोड़ा सा और भी सॉर चयार कर लेंगे और उसके बाद पलोधन लगा कि हम इसको बैल आप करें तबा घरम हो गया है तबेपे हम डालेंगे पराठा और इसको हम दोनों साइड तेल लगा के और अच्छे से इसको हम पका लेंगे दोनों साइड से दबाते दबाते इसको हम पकाएंगे और जब ये दोनों साइट से सिख जाए तब हम इसे चटनी के साथ या उसोस के साथ हम सर्व कर सकते हैं तो आप भी इस पराठे को जरू ट्राइ कीजिएगा और आप भी पराठे को बना कर खाईए और हमें लाइक करके जाईएगा और एक गुजारिस है कि हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए तैंक यूँ